NPL मा जनकपूर बोल्स को हैट्रिक जीत, बलियो बन्यो प्लेअफ सम्भावना, कुसल फूर्तेल को न बलिन चलियो न बैटी, हेरों एक रिपट काठमनो नेपाल प्रीमियर लीग NPL मा जनकपूर बोल्स ले लगातार तेस्रो जीत दर्ता गरेको सा, कृति पुरिस्ते त्रीबुबन बिसो विद्यालाएको क्रिकेट मैदान मा आजब हैको खेल मा पोखरा एवेंजर्स माथी जनकपूर ले साथ वेकेट को जीत दर्ता गर पोखरा पहिलू खेल मा चीत्वन रायनुच्चंग 87 रन ले पराज़ित फाय को थियो आज़ेको पहिलू खेल मा पोखरा एवेंजर्स ले दियेको 149 रन को लक्षियो जनकपूर ले सत्र दसमलब एक ओबर मा मात्र तीन वेकेट को छेती मा पुरा गर्न शफल भायो जनकपूर का लागी लाहिरू मिलान्था ले सरवादिक 45 रन जोडे बने सोक्रम मा 32 बल खेले का उनले 84 का प्रहार गरे शुलंका ओरिजिन का अमेरिकी क्रिकेटर मिलान्था एनपील का लगातार तीन खेल में इच्चंग की रहे का सन लिग मा 144 रन का साथ मिलान्था सरवादिक रन करता को स्विर्श स्थान मा रहे का सन पहिलो खेल मा विराटनगर किंग्स पिरुद्दा पचतर रन हाने का उनले करनाली यक संग को दोसरो खेल मा 24 रन जोडे रामरो फिनिसिंग गरे का सन साथै न्यूजिलान का स्टार जेम्स निसमले 20 बलमा 56 प्रहार गरदे 40 रन मा अफिजित रहे उपनर आसेफ सेखले 24 बलमा 34 को सहयोग मा 33 जोडे भने और का उपनर एवम कप्तान अनिल कुमार साहा आज चलन सके नन उनले 3 बलमा 1 रन मातरे जोडे हरसो ठाकरले 24 बलमा 14 को सहयोग मा नाटाव 13 रन बनाए बलिंग तरफ पोखरा का लागी माइकल लेस कुसल भूर्तेल रब्बिपिन खत्रीले समान एक विकेट लिए तेस अगी टस हारे रपहिले बैटिंग को निम्तोपायको पोखराले निर्धारित 20 ओवर मा 7 विकेट 20 रेमन रेफर ले 17 र दिलिपनाथ ले 11 र रन को योगदान दिये साथ है दिनिस्खरेल ले 10 कप्तान कुसल भूर्तेले 6 रन जोडे बने अबिजेत रहदाई नारायन जोशीले 5 र विकेट ले एक रन बनाए बने जनकपुर का लागी ललित राजबंग सीले सर्वाद एक Global IMI Bank, सबईका लागी बनाए